हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome to Divya blog and food. और आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ फ्लावर की मिठाई, जो देखने में भी इतना खूबसूरत है, खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो कप मैदा ले लिया है। ये मैं कप से मेज़रमेंट कर रही हूँ। और इसमें मैं हाफ़ टेबल स्पून से थोड़ा सा कम मैं इसमें डाल रही हूँ। baking powder डाल लेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इस तरह से। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे तीन बड़े चम्मच oil, कुकिंग oil. आप कोई सा भी कुकिंग oil ले सकते हैं। यहाँ पे मैं food colour ऐड कर रही हूँ, half table spoon. Orange colour का ये food colour है। इसको अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे ताकि हमारे जो कलर है और हमारा जो oil है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, मोयन अच्छी तरह से आ जाए। इस तरह से हम इसको हाथों से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए हमारा मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। ज़्यादा हमें टाइट डो भी नहीं तैयार करना है, ना ज़्यादा। इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक डो तैयार करेंगे। तो देख सकते हैं हमारा डो तैयार हो गया है। अब हम इसे साइड में रख देंगे, रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। अब मैं दूसरे बाउल में ले रही हूँ फिर से दो कप मैदा, सेम मेज़रमेंट मैंने लिया है, तीन बड़े चम्मच oil ले लिया है। इसको अच्छी तरह से इसको भी मिक्स करेंगे। मैंने यहाँ पे कलर बाद में भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं येलो कलर यूज कर रही हूँ, इसमें डालूँगी वन पिंच। इस तरह से भी आप मिक्स कर सकते हैं कलर को oil के बाद। तो देख सकते हैं हमारा जो कलर है वो अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसे भी हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक डो तैयार कर लेंगे। स्मूथ डो तैयार करना है हमें। और इसे भी हम साइड में रख देंगे, 10 से 15 मिनट तक रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम इसकी एक चाशनी बना लेते हैं, शीरा जिसको बोलते हैं। मैंने एक बाउल लिया है, बाउल में लिया मैंने तीन कप पानी और इसमें मैं ऐड करूँगी दो कप मैं इसमें शुगर ऐड कर रही हूँ। हमें यहाँ पे चाशनी बनानी है, एक या दो तार वाली चाशनी नहीं बनानी है। बस हमें इसे पाँच से दस मिनट के लिए अच्छी तरह से बॉयल करना है। हल्का सा इसका कलर चेंज होगा, येलोइश कलर हो जाएगा। तो हम इसे देख सकते हैं हमारा जो पानी है सीरा वो रेडी हो गया है। इसमें मैं ऐड कर लूँगी इलायची एक ऐड कर रही हूँ और इसे हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम अपने डो की तरफ चलते हैं। हमारा डो बिल्कुल रेडी हो गया है। बीस मिनट हो गए हैं, दस से पंद्रह मिनट बीस मिनट तक आप इसको जितना रेस्ट कराएंगे उतना अच्छा बनेगा ये। और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे डो को। इस तरह से हम मिक्स करेंगे।
और ये मिठाई बहुत ही अच्छी बनती है फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखने में जितना है खूबसूरत, उतना खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट बना था ये। और बिल्कुल न्यू recipe है। इस तरह से हम इसके छोटे छोटे बॉल्स कट कर लेंगे और दूसरे दो को भी हम इसी तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसके भी छोटे छोटे पेड़े कट कर लेंगे। मैं हाथ से ही कट कर रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पे नाइफ़ से भी कट कर सकते हैं। अब हम एक एक बॉल को लेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे ऑरेंज बॉल को ले रही हूँ। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और इसे इस तरह से कटोरी के शेप में हम इसको बनाएँगे। और ये जो हमने येलो कलर का जो बॉल लिया है, इसको हम इसके अंदर डालेंगे। इस तरह से स्टफिंग की तरह इसको फिल करेंगे। इस तरह से दबाते हुए। तो आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे इस तरह से कर रही हूँ। इस तरह से हमें एक बॉल बना लेना है। तो देख सकते हैं हमारा बॉल रेडी हो गया है। इसी तरह से हम सारे बॉल बना लेंगे। मैं आपको दूसरा भी दिखा रही हूँ। इस तरह से हमें स्टफिंग करना है। हमें इसको पहले येलो कलर का अंदर में फिल करना है और ऑरेंज कलर वाला बाहर रखना है उसकी कटोरी के शेप में लेकर। तो देख सकते हैं हमने सारे बॉल्स को इसी तरह से कर लिए। अब हम इसे कट करेंगे नाइफ से। हमें इतना कट करना है, पहले हम चार टुकड़ों में करेंगे। हमें ज़्यादा नीचे तक नहीं कट करना है, बेस हमारा बचा के रखना है, नहीं तो ये टूट जाएगा। और फिर इस तरह से आठ इक्वल साइज़ में हम इसको कट करेंगे। तो देख सकते हैं मैंने ये कट कर लिया है। आपको ध्यान से करना होगा। इस तरह से हम इसको दूसरा वाला भी मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से हमें कट करना है। आठ टुकड़ों में मैं इसको कट कर रही हूँ और बेस हमारा कट नहीं होना चाहिए, नहीं तो जब हम इसको फ्राई करेंगे तो ये टूट जाएगा। तो मैंने यहाँ पे पैन ले लिया है और मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसको फ्राई करना है। इस तरह से हम flowers को डालेंगे और जैसे जैसे ये सिकता जाएगा, फ्राई होता जाएगा, इसकी जो पंखुड़ियाँ हैं वो खुलती जाएगी। हमें पहले से नहीं खोलना है इसको। इस तरह से हम इसको फ्राई करेंगे। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे हमें इसको फ्राई करना है।
और इस तरह से हम इसको फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे ये जो हमारी पंखुड़ियाँ हैं फ्लावर्स की, वो धीरे धीरे खुलना शुरू हो गई है। तो देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से खुल गई है। ये देख सकते हैं आप। और ये बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। और कलर भी देख सकते हैं आप कितना अच्छा आया है। इस तरह से हम इसको सारे चारों तरफ़ से फ्राई कर लेंगे। अब हम इसे एक पैन में निकाल लेंगे। किसी भी बर्तन में आप निकाल सकते हैं। मैं यहाँ पे निकाल रही हूँ। इस तरह से हमने सारे फ्लावर्स को निकाल लिया है। अब हम इसे चाशनी में डुबोएँगे। चाशनी हमारी ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए, थोड़ा सा लुक वार्म होना चाहिए, गुनगुना होना चाहिए। और इस तरह से हम इसे 10 से 15 सेकंड के लिए हम इसको डुबो कर रखेंगे और उसके बाद एक एक करके हम इसको निकालेंगे। ज़्यादा हमें ज़्यादा देर तक नहीं निकाल, डुबो कर रखना है। देख सकते हैं कितना शाइनी कलर आया है फ्लावर्स का। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो ये पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मैंने इसको गार्निश कर लिया है पिस्ता के साथ। छोटे छोटे टुकड़े मैंने पिस्ता के कर लिए थे। आप इसको किसी भी ओकेजन पर बनाकर खा सकते हैं। Thanks for watching.